नमस्कार दोस्तों, मैं Pradip Kumar Sarkar, welcome back to my channel garden rooftop. दोस्तों, मैं आज बताऊंगा आपको कि ये जो chrysanthemum है chandramallika, जैसे आफ्टर ब्लूमिंग इसको कैसे केयर करना है, क्या-क्या इसमें मतलब आपको देखना पड़ेगा, इसके ऊपर पूरा जो जानकारी मैं आपको दूंगा। तो बने रहिए, पूरा Video देखिए। पूरा Video देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा जो channel है उसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ में bell icon को भी प्रेस कीजिए ताकि जैसे मैं नया Video अपलोड करूँगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये जो ब्लूमिंग ये जो है अभी कलियाँ जो खिलने लगा है, आप देख रहे हैं कितना अच्छा इसमें जो ये ये जो chandramallika chrysanthemum है, बहुत ही बड़ा आकार का, मतलब बड़े आकार का जो है ये chrysanthemum है। तो दोस्तों देखिए, ये जो पेडल्स आप देख रहे हैं, ये पेडल्स मतलब कहना कुछ खिला है और कुछ जो है अंदर अभी बहुत सारा जो है खिलना बाकी है। और ये इतने बड़े मतलब कहना ये साइज़ का हो जाएगा जब अगर ये अच्छा मतलब कहना इसको केयर करेंगे और अच्छी तरह मतलब इसको देखभाल करेंगे। तो दोस्तों चलिए मैं एक एक करके मैं बताऊंगा ये कलियां खिलने के बाद आपको क्या-क्या इसमें केयर करना चाहिए ताकि ये जो कलियां अच्छी तरह खिल भी जाए और खिलने के बाद बहुत दिनों तक मतलब ये जो है रुक जाए, मतलब फ्लावर जो है बहुत दिन तक आपको पौधे में अच्छा अच्छा खिले रहे। तो दोस्तों चलिए, पहला बात जो है इसका जो है ये देखिए, ये जो गमले का सॉयल है इसको कभी सूखने नहीं देना है, इसको हमेशा जो है इसको मॉइस्चर होना चाहिए। और ये मॉइस्चर मतलब अगर ठीक रहेगा तो फूल जो है ये खिला रहेगा, नहीं तो फिर फूल मतलब कहना बहुत जल्दी वो मुरझा जाता है, बहुत जल्दी वो ख़राब हो जाता है। तो दो, दोस्तों पहला नंबर जो है आपको ये जो है मॉइस्चर आपको बनाया रख बनाया रखना है सॉइल में। तो इसको रेगुलर वाटरिंग आपको देखना ध्यान देना पड़ेगा ताकि ये मॉइस्चर ठीक ठाक रहे। दोस्तों नेक्स्ट जो है इसको अभी जो हेवी फर्टिलाइज़र देना नहीं है, आप थोड़ा बहुत हल्का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं, लेकिन हैवी फर्टिलाइज़र से आ, मतलब कहना ये पौधा जो है ये फिर आ, जो फूल है ये ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हैवी फर्टिलाइज़र आप यूज़ मत कीजिए, हल्का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप आ, दे सकते हैं। जो पौधा जो है उस पौधे को न्यूट्रिशन के लिए ये हल्का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप इसको दे सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है दोस्तों आप देखेंगे ये पेडल्स, ये फूल और कलियाँ जो है इसको इसमें इसके ऊपर मतलब जो है आप कभी पानी मत डालिए। आप, आप इसको पानी देना है तो ज़रूर इसको नीचे से नीचे जो है आप इसमें गमले में पानी डालिए, इसके ऊपर मतलब पानी मत डालिए, इसके ऊपर शावर मत कीजिए। तो अगर इसके ऊपर पानी डालेंगे तो जल्दी फूल और कलियाँ जो है वो ख़राब हो जाएंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है इसको अभी जो है पूरा धूप सनलाइट में ना रखे तो ये अच्छा है। अगर ज़्यादा सनलाइट में आप रखेंगे तो फिर जल्दी ये फूल जो है ये मुरझा जाएगा या तो ख़राब हो जाएगा। आप इसको सेमी शेड एरिया में अगर जहाँ पे मतलब दो तीन घंटे की धूप लग जाता है, वहाँ पे आप रख लेंगे तो ये बहुत दिनों तक ये फूल जो है खिला रहेगा, बहुत दिन आपको ये फूल पौधे पे रुक जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है आप इसको बारिश से बचा सकते हैं। अगर आप इसको देखते हैं अगर ज़्यादा विंटर में ऐसे बहुत ही कम बारिश होता है तो जिस दिन आपको लगे कि बारिश होने की संभावना है तो फिर इसको आप गमले को ऐसे शेड में रख दें ताकि ये डायरेक्ट जो बारिश का पानी है इसमें फूलों में ना गिरे। तो उसी से जल्दी जो है जो फूल जो है वो ख़राब हो जाता है। तो इस फूल को जो है आप ज़्यादा दिन तक इतना मेहनत करके आप अगर ग्रो किया है तो उसको ख़राब होने मत दीजिए, इसको सही केयर कीजिए तभी जाके जो है आपको बहुत दिन ये सो ये जो फ्लावर है आपके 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 पौधे में टिका रहेगा। तो दोस्तों दोस्तों नेक्स्ट नेक्स्ट जो है मैं बताऊंगा आपको ये जो ये जो फूल जो खिले हुए हैं, इस फूल जब मुरझा जाएगा, ये जो मतलब कहना है इसको आप देखेंगे जो कि ख़त्म होने वाला है, उसका जो पेटल्स है वो सूख रहा है। तो ऐसा मतलब जो भी फ्लावर होगा, अभी तो ये स्टार्ट अभी तो ये ये अभी तो ये स्टार्ट हो रहा है, ये ब्लूमिंग जो है अभी स्टार्ट हुआ। तो इसमें कोई भी ऐसा फ्लावर नहीं है जो कि जो कि मतलब उसको वो सूख रहा है या तो ख़राब हो रहा है। तो दोस्तों उसको अगर ऐसे हो जाता है तो उसको निकाल के फेंकना है, उसको उसको मतलब कट देना है, वो इस पौधे में उसको नहीं रखना है। वो पौधे में अगर रखेंगे तो फिर दूसरा बर्ड्स भी इसमें नहीं आएगा, क्योंकि वो, वो जो न्यूट्रिशन है उसको भी मतलब कहना ये पौधे पहुंचाएगा तो फिर दूसरे बर्ड्स या तो जो फूल फ्लावर्स अदर्स फ्लावर्स है उसको न्यूट्रिशन कम पहुंचेगा, तो इसलिए उसको काट के फेंकना है। तो दोस्तों ये सारे जो पॉइंट्स है मैं आपको बताया कि ताकि आप इतने दिनों से इतने दिनों से इसको मेहनत करने के बाद जो फ्लावर आपको मिला है उसको बहुत दिनों तक मतलब पौधे पे अगर टिका रहे तो वो, वो अच्छा अच्छा रहता है, अच्छा भी लगता है। तो दोस्तों चलिए उम्मीद करता हूँ ये ये जो जानकारी मैंने आपको दिया ये अच्छा लगा, और अच्छा लगा तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ में bell icon को भी प्रेस कीजिए ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो thank you दोस्तों, thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी गार्डनिंग।